हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Edu Tricker में। आज हम बात करने वाले हैं Vdo exam के बारे में कि आपको कितना safe score रखना है ताकि आपका सिलेक्शन पक्का हो जाए, है ना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो में हम आपके जो कुछ क्वेश्चंस हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि आप जैसे नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि नॉन टीएसपी और टीएसपी एरिया में कितनी सीटें हैं। तो अभी तक कितनी सीटें हैं? तीन हज़ार आठ सौ छियानवे सीटें हैं, है ना। और नॉन टीएसपी एरिया में है तीन हज़ार दो सौ बाईस सीटें और टीएसपी एरियाज में है छः सौ चौहत्तर सीटें। तो ये दोनों मिला के हो जाती हैं तीन हज़ार आठ सौ छियानवे सीटें, है ना। तो इनके लिए लगभग बीस गुना पास किए जाएंगे, है ना। अभी तो क्या कहा गया है पंद्रह गुना, लेकिन अभी जो रूल चेंज हुए उनमें जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लगभग पंद्रह गुना पास होंगे। उसके बाद जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के बाद ये देखेंगे कि एससी, एसटी और पीएच अन्य जो कैटेगरीज हैं जैसे डाइवर्सी, विडो, इनकी जो पंद्रह गुना पास करने के बाद देखा जाएगा कि इनकी जो जैसे ओबीसी हुआ, ओबीसी के बाद में एससी, एसटी और पीएच, इनके है ना पंद्रह गुना आगे गया है ना, पंद्रह गुना नहीं आए ना, तो फिर इनको जैसे एससी, एसटी और पीएच वालों को ज़्यादा पास करेंगे, तो ये कुल मिला के लगभग बीस गुना हो जाएगा लास्ट में, है ना। तो इतने जने पास करेंगे। तो चलिए अपन देखते हैं, अब देखते हैं कि कुल प्रश्न कितने आएंगे। अभी तक बताया गया है एक सौ बीस प्रश्न आएंगे, ठीक है, एक सौ बीस प्रश्न आने हैं। marks कितने होंगे? सौ marks के होंगे टोटल। तो एक जो प्रश्न है उसके कितने नंबर हुए? एक प्रश्न के नंबर हुए लगभग zero point eight three three, है ना, एक प्रश्न के इतने नंबर हुए। अब आप ये पूछोगे कि मुझे कितने प्रश्न करने चाहिए ताकि मेरा सिलेक्शन हो जाए। इस क्वेश्चन का जवाब आगे मिलेगा। उससे पहले कुछ क्वेश्चंस जैसे नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं, पिछली कट ऑफ कितनी थी और paper का लेवल कैसा रहेगा। तो पिछली कट ऑफ से अभी कोई मतलब नहीं है, है ना। पिछली बार एक एग्जाम हुई थी, उसके अलावा जो लेवल था वो अलग था। पहले चालीस परसेंट ये कहा गया था कि जनरल वालों को मिनिमम चालीस परसेंट लाने हैं, फिर ये क्राइटेरिया चेंज कर दिया गया था क्योंकि आए नहीं किसी के इतने नंबर। जन, जनरल की जो कट ऑफ वो पैंतालीस नंबर गई थी पिछली बार, है ना, ये वाली कट ऑफ गई थी। उसके बाद जो उनको सीटें चाहिए थी उनके अकॉर्डिंग पास ही नहीं हुए बंदे, तो फिर क्या करना पड़ा उनको, ये जो चालीस परसेंट का ये जो क्राइटेरिया ये हटाना पड़ा था। तो पिछली कट ऑफ क्या थी इसके बारे में तो सोचना ही नहीं है, क्योंकि अब की बार जो paper का लेवल है वो बिल्कुल अलग होगा। पिछले वाले से paper थोड़ा अब की बार इजी आएगा। क्यों इजी आएगा? क्योंकि अभी आपने दो हज़ार इक्कीस में जितने भी paper देखे हैं ना वो लगभग इजी थे, है ना। अब बोर्ड ये चाहता है कि हम M N S N C R T को है ना कवर करें, और है ना इजी प्रश्न ले ताकि हाई कोर्ट में जाने की संभावना कम हो, है ना। तो उस हिसाब से अब की बार क्या आएगा, paper आएगा। और नेगेटिव मार्किंग के बारे में क्या अभी तक बोर्ड ने कुछ भी नहीं बताया, तो हम ये मान के चलते हैं कि नेगेटिव मार्किंग अभी तक तो नहीं है, है ना, अभी तक नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन हो भी सकती है, है ना। वो चार या पाँच दिन में Admit card आ जाएंगे, उसमें पता लग जाएगा। तो नेगेटिव मार्किंग है तो आपको कितने प्रश्न करने हैं और नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो कितने प्रश्न करने हैं, ये बात भी अपन करेंगे। paper का लेवल अब की बार पिछले वाले से थोड़ा इजी रहेगा, है ना, अब की बार थोड़ा इजी रहेगा। हाँ, यो पीछे वाले paper में जितने प्रश्न आए थे ना, उस हिसाब से जैसे करंट अफेयर में से दो से तीन क्वेश्चन आए थे, अब की बार भी वही आने वाले हैं। कंप्यूटर में जैसे दस प्रश्न आए थे ना, अब की बार भी वही आने वाले हैं। यानी प्रश्न तो लगभग वही रहेंगे, लेकिन अब की बार क्या है, उसका जो लेवल है ना वो चेंज होने वाला है। तो अब देखेंगे कि पास कितने किए जाएंगे। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, इन तीनों के लगभग पंद्रह गुना पास होंगे, है ना। और फिर कुछ कैटेगरियों के जैसे ज़्यादा हो जाएंगे, एस सी एस टी वगैरह के, है ना। फिर फीमेल्स के वो देखेंगे कि इनकी जो भागीदारी है वो हुई है कि नहीं पूरी, है ना। तो फिर ये पंद्रह गुना से ज़्यादा पास कर दी जाएंगी। तो कुछ क्या होगा लास्ट में, जैसे आर एस pre में हुआ था, क्योंकि ये ये भी प्री एग्जाम होने वाला है, Vdo का भी प्री एग्जाम होने वाला है। तो pre में क्या देखा जाता है कि लगभग पहले तो पंद्रह गुना सीधे पास करेंगे जिनके टॉप लेवल में कितने नंबर है उस हिसाब से। उसके बाद है ना इनकी cut off S C S T और कुछ ईडब्ल्यूएस की तो मुश्किल घटे, क्योंकि ईडब्ल्यूएस में तो पंद्रह गुना में लगभग है उनका वो आ जाते हैं, है ना। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की तो कम रहने वाली नहीं है। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी इनकी तीनों की pre की कट ऑफ लगभग बराबर रहेगी, है ना। साथ में एमबीसी, है ना, ये तीनों के तीनों सेम लेवल पे रहेंगे। तो कुल मिला के लगभग बीस गुना पास किए जाएंगे pre के अंदर, ये होंगे अठहत्तर हज़ार के लगभग, है ना। अभी तक सीटें बढ़ी नहीं है, हज़ार सीटें और बढ़ती हैं तो बीस हज़ार और जोड़ लेना आप, है ना। लेकिन अभी तक नहीं बढ़ी हैं, तो हम क्या मानते हैं कि अठहत्तर हज़ार लगभग पास किए जाएंगे pre में, है ना। अब ये देखेंगे कि नेगेटिव मार्किंग यदि होती है, क्योंकि अभी तक तो नहीं बताया गया, तो लगभग तो यही मान के चल रहे हैं कि नहीं है, वो Admit card में वो स्पेसिफाई कर देंगे, है ना, चार या पाँच दिन में पता लग जाएगा। तो अभी तक क्या नेगेटिव मार्किंग है तो आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, है ना। तो अभी जिस हिसाब से paper के लेवल आ रहे हैं ना, आपको उससे कम सोच के नहीं चलना जो मैं बता रहा हूँ, है ना, उससे ज़्यादा सोच के चलो तो अच्छा है। अब कोई आपको कहेगा कि नहीं पचपन परसेंट करके आ जाओ हो जाएगा, नहीं, वो तो बेवकूफ़ी वाली बात है। आपको ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना। आपको इतने नंबर अटेम्प्ट करने हैं, इतने नंबर लाने हैं कि आपको pre की एग्ज़ाम देने के बाद ये नहीं सोचना पड़े कि मेरा होगा या नहीं होगा, है ना। आप इस गफलत में रहे और फिर आपका जो टाइम है एक या दो महीने का वो ख़राब हो, जैसे एक महीने में रिजल्ट आएगा, पंद्रह या बीस दिन भी लग सकते हैं, ज़्यादा लग जाए कम भी लग जाए, है ना। तो वो दिन है ना आपके ख़राब नहीं हो, जैसे ही आप pre की एग्ज़ाम दें दूसरे दिन से ही आप तैयारी करने लग जाएँ, आपको इतने नंबर लाने हैं, है ना। उसके लिए क्या करना होगा, 120 क्वेश्चन आएंगे, है ना, marks तो सौ ही रहने वाले हैं, है ना। 120 क्वेश्चन के आप 70% मानो, आप 70% क्वेश्चन आपको करने चाहिए नेगेटिव मार्किंग है तो, क्योंकि फिर आपको ज़्यादा अटेम्प्ट करोगे नहीं, आप लगभग 80% अटेम्प्ट करोगे कब, जब नेगेटिव मार्किंग है। और नेगेटिव मार्किंग है तो आप पूरे के पूरे परसेंट करके आओगे 100%, है ना। तो इस कंडीशन में क्या देखते हैं, 120 जो क्वेश्चंस आएंगे उनके आप 70% क्वेश्चन करते हो तो लगभग चौरासी क्वेश्चंस होते हैं ना, 120 में से चौरासी क्वेश्चन, है ना। आपको 36 क्वेश्चन छोड़ के भी आने हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो 120 में से चौरासी क्वेश्चन आपको सही करने पड़ेंगे, है ना, जब नेगेटिव मार्किंग है तो। अब ये चौरासी क्वेश्चन कितने नंबर के हो गए, ये वाले हो गए चौरासी क्वेश्चन हो गए, एक क्वेश्चन है पॉइंट एट थ्री थ्री नंबर का, है ना, और इसको मैं चौरासी से गुणा करूंगा ना तो sixty nine point nine nine, यानी लगभग ये 70 marks आ रहे हैं। कब, जब आपके नेगेटिव मार्किंग हो। नेगेटिव मार्किंग है तो आपको 70 नंबर लाने पड़ेंगे, इससे कम में हो जाएगा लेकिन आपको इससे कम लाने नहीं है, है ना। आपको ये मान के चलना कि मेरे को तो इसमें करना ही है, मेरे को 70 नंबर लाने हैं ताकि मैं प्री का एग्जाम दे के आऊँ और मेरा टाइम खराब नहीं हो, मैं दूसरे दिन से तैयारी शुरू कर दूँ, है ना। अब दूसरी बात देखते हैं कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो उस टाइम, उस टाइम में क्या होगा, सारे के सारे 120 क्वेश्चन सब अटेम्प्ट करेंगे, है ना। 120 के 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वाले हैं सारे के सारे लोग। उस कंडीशन में क्या होगा, कुछ तो कट ऑफ बढ़ेगी, है ना। तो हम मान लेते हैं कि 80% है ना, वो आप अटेम्प्ट करते हो, कितने, 80%, 80% मतलब अटेम्प्ट तो 100% करोगे और आपके होते हैं 80% परसेंट सही, है ना। तो ये हो गए 80 marks, यानी लगभग ये हो जाते हैं 79 marks हो जाएंगे। और क्वेश्चंस कितने हो जाएंगे, आप 120 में से पूरे क्वेश्चन करके आओगे 120, है ना, सही आपके लगभग 96 क्वेश्चन हो जाएंगे ना 120 में से, है ना। तो यानी 24 क्वेश्चन फिर भी आप गलत भी करके आ जाओगे ना जब नेगेटिव मार्किंग है तो भी आपका हो जाएगा। लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो paper आपको पूरा का पूरा करना है ना, एक भी परसेंट छोड़ना नहीं है। तो उस टाइम में आपको 96 क्वेश्चंस करने होंगे और marks कितने लाने, 100 में से 80 marks लाने जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ऑब्वियसली इससे कम में भी हो जाएगा लेकिन आपको इससे कम लाने नहीं है। आप जिस दिन एग्जाम दे के आओगे ना तो आपको यही सोचना मेरे को 80 नंबर तो लाने ही है, चाहे paper का लेवल कैसा ही हो। हो सकता है paper का लेवल हार्ड हो तो आप 70 नंबर भी मान के चल सकते हो इसके अंदर, 70, 65 से 70, लेकिन आपको तो ट्राई क्या करना है, 80 नंबर के लिए करना है। Thanks.